अस्सलाम वालेकुम। कैसे हैं आप सब? लास्ट लेक्चर में हम लोगों ने रेप्लिकेशन के मुतल्लिक पढ़ा था, डीएनए रेप्लिकेशन के मुतल्लिक कि रेप्लिकेशन एक्चुअली ज़रूरी क्यों है। हमें ग्रोथ के लिए भी चाहिए, एजिंग में भी ऑब्वियसली क्रोमोसोमल रेप्लिकेशन बहुत ज़रूरी, रिप्रोडक्शन के लिए बहुत ज़रूरी है, ठीक है। और जो है ना रिप्लेसमेंट जो है हमारे टिश्यूज़ की जो कि इंजरी हो जाती है उसके लिए हमें डीएनए रेप्लिकेशन बहुत ज़रूरी है, क्योंकि डीएनए रेप्लिकेट होगी तो सेल जो है वो मल्टीप्लाई करेंगे। अच्छा, जहाँ तक हमने पिछली दफ़ा देखा था, हमने ये देखा था कि डीएनए रेप्लिकेशन जब स्टार्ट होती है तो एक जो डीएनए है जो बड़ा स्ट्रेच है और वो कॉयल हुआ होता है, super coil in the form of a chromosome. अच्छा, उसमें मल्टीपल साइट्स होती हैं रेप्लिकेशन की, वो मल्टीपल रेप्लिकेशन साइट से जो है रेप्लिकेशन शुरू होती है और रेप्लिकेशन जो है ना इनिशिएट करने के लिए प्री रेप्लिकेशन कॉम्प्लेक्सेस होते हैं डिफरेंट प्रोटीन्स के, जो कि रेप्लिकेशन ऑफ ओरिजिन पे जहाँ से रेप्लिकेशन शुरू होनी होती है, जो स्पेशल सीक्वेंसेस हैं डीएनए के, न्यूक्लियोटाइड सीक्वेंसेस हैं जहाँ से शुरू होनी थी वहाँ वो आके अटैच हो जाते हैं। अच्छा, जब रेप्लिकेशन शुरू होती है तो ऑब्वियसली दो स्ट्रैंड्स बनते हैं, एक स्ट्रैंड जिसे हम लीडिंग स्ट्रैंड कहते हैं और इसे एक को कहते हैं हम lagging strand. Leading leading strand जो है वो स्ट्रैंड है जहाँ five prime to three prime translation होनी है, और लैगिंग स्ट्रैंड वहाँ है जहाँ three prime to five prime translation नहीं हो सकती, ट्रांसक्रिप्शन नहीं हो सकती, तो उसके लिए क्या है ज़रूरी कि आप उधर जो है ना ओकाजाकी फ्रेगमेंट्स बने और ओकाजाकी फ्रेगमेंट्स को फिर डीएनए लाइगेज जो है आपस में जोड़े। अच्छा, यहाँ दो बहुत डीएनए पॉलीमरेजेस जो है ना, डीएनए पॉलीमरेजेस जो है वो न्यूक्लियोटाइड्स को ऐड करते हैं, वो स्ट्रैंड को लेंथ करते हैं और स्ट्रैंड को कम्प्लीमेंट्री बनाते हैं। लीडिंग और लैगिंग में जब ओकाजाकी फ्रेगमेंट्स को जो है ना लाइगेज जोड़ देते हैं तो फिर डीएनए पॉलीमरेज का एक्शन आता है। तो डीएनए पॉलीमरेज डिफरेंट टाइप्स के हैं। डीएनए पॉलीमरेज जो डेल्टा है वो लीडिंग स्ट्रैंड के लिए स्पेशलिस्ट है, और डीएनए पॉलीमरेज जो अल्फा है that is actually specialize in making DNA, identical DNA from a lagging strand. RNA primase की हमने उसमें भी बात की थी, जो मैंने आपको वीडियो भी भेजी है, काइंडली वो एक वीडियो भी एक देख लें। ये आरएनए प्राइमर्स को ऐड करता है। डीएनए पॉलीमरेज जिस तरह बात की है, एक तो ऊपर से five prime to three prime चलेगा, दूसरा ये ओकाजाकी फ्रेगमेंट्स हैं, इनको जो है ना, इनको जो है ना आपस में जो जो है ना ट्रांसक्राइब करने के भी काम आता है, और उसके बाद जब लाइगेजेस आपस में जोड़ लेते हैं तो ये आरएनए डीएनए प्राइमर्स को उधर से अलहदा करता है ताकि डीएनए जो है वो आरएनए में ना कन्वर्ट हो, आरएनए ना जाए, messenger RNA that is basically a true copy of the parent DNA. DNA helicases, nucleases और फ्लिप एंडोन्यूक्लियेसेस हैं। ये जो फ्लिप बनता है, ठीक है, एक ओवरहैंग्स बनते हैं जब आपके ओकाजाकी फ्रेगमेंट्स को आपस में जोड़ा जाता है, उनको रिमूव करने के लिए ना ये एंडोन्यूक्लियोसिस जो है ना वो मौजूद होते हैं। इसके अलावा आरएनए जो होता है डी, उसको डिग्रेड करने के लिए जो आरएनए हैं वो बहुत इंपॉर्टेंट है। इसके अलावा लाइगेज वन जो है ये तमाम सेगमेंट्स को आपस में जोड़ देते हैं।
अच्छा, अब जहाँ तक डीएनए रेप्लिकेशन की हम बात कर रहे थे, ठीक है, और वो रेप्लिकेशन भी चाह रहा है, वो बड़ा सिंपल सा प्रोसेस है, ठीक है, और वो कॉम्प्लिकेटेड नहीं है। उसमें आपने रेप्लिकेट करना है किसी भी जो है ना उसकी जो है ना आपने जो है ना क्रोमोसोम्स को। अच्छा, उसमें आप ये देखें कि रेप्लिकेशन एक्टिविटीज जब शुरू होती हैं तो एक तो रेप्लिकेशन फोर्क है, और रेप्लिकेशन फोर्क आपको मैंने ये बताया था, इसी तरह जिस तरह वो बारबेक्यू फोर्क नहीं होता उस तरह का है, बिल्कुल टोटली दो एंड्स हैं जब ये ओपन होता है। अच्छा, जब ओपन होता है तो ऑब्वियसली जो है ना पॉलीमरेजेस, प्राइमेजेस, ये एंजाइम्स जो है ना वो आपके जो है ना लैगिंग और लीडिंग स्ट्रैंड दोनों पे होते हैं। Single stranded binding proteins basically strand को, ये जो दो डीएनए के हेलिक्सेस हैं, दो स्ट्रैंड्स, इनको ओपन रखने में हेल्प करती हैं ताकि जो है ना पॉलीमरेजेस अपना काम करते रहें। इसके अलावा हेलिकेजेस जो हैं ये लाइक सीजर्स, ये काटते चले जाते हैं आगे की साइड पे। अच्छा, टोपोआइसोमरेजेस का क्या काम है? टोपोआइसोमरेजेस बड़े जबरदस्त एंजाइम है, क्योंकि डीएनए को आपने देखा कि डीएनए की जो है ना ये वाइंडिंग हुई होती है, ठीक है, ये आपस में ट्विस्ट करके ना एक दूसरे के ऊपर, और फिर सुपर ट्विस्टिंग हुई होती है। वो इतनी ट्विस्ट हुई होती है, आप जिस तरह आप धागे के दो एंड लें, उनको आपस में जोड़ना शुरू करें और दो एंड जो है ना आप किसी और को पकड़ा दें, या रस्सी के देख लें, रोप को देख लें, अगर आप धागा नहीं लेना चाहते रोप को देख लें। अब रोप के एंड दो आपने पकड़े, दो ही एंड उसके दूसरे पड़े और आप उसको ट्विस्ट करने लगे जाते हैं, तो एक ऐसा मौका आता है जब आप सुपर ट्विस्टिंग शुरू कर देते हैं और जो जो आपका जो है रोप जो है सुपर कॉयल होती चली है। तो डीएनए भी इतना सुपर कॉयल है कि छोटी जगह पे आपने बहुत सारा मटेरियल रखना है, उसको आपने कंप्रेस करके रखते हैं, जिस तरह सीडीज में आप रखते हैं या अगर आप यूएसबी वगैरह में रखते हैं या आप कंप्रेस करते हैं, तो ये कंप्रेशन है डीएनए की, ताकि बहुत सारी इंफॉर्मेशन जो एक छोटी सी जगह पे आ जाए। तो टोपोआइसोमरेजेस उसको आगे से खोलते चले जाते हैं ताकि पीछे से अगर सीजर अगर काम कर रही है तो सीजर आराम से कट करती चले जाए, हेलिकेजेस जो है वो और जो है ना टोपोआइसोमरेजेस जो अनकॉइलिंग हुई होती है उसको स्टेबल रखने में हेल्प करते हैं। रेप्लिकेशन ऑफ रीजन वहां से जहां से रेप्लिकेशन शुरू होती है, फिर दो दो एंड से रेप्लिकेशन शुरू होती है, तो दोनों एंड से रेप्लिकेशन फोर्क बनते हैं और जो बीच में गैप ये बनता है तो उसे कहते हैं रेप्लिकेशन ये बबल है। आ, इसके अलावा जो है आ, आ, जो डीएनए पॉलीमरेज डेल्टा है और अल्फा दोनों के मुतल्लिक मैंने आपको बताया था कि जो लीडिंग स्ट्रैंड है उसमें पॉलीमरेज डेल्टा काम करता है और जो लैगिंग स्ट्रैंड है उसमें जो एक्टिव डीएनए पॉलीमरेज है that is called DNA polymerase alpha. Okazaki fragments का ये इसमें आप देखेंगे कि ओकाजाकी फ्रेगमेंट्स जब बनते हैं वो बनने में ये होता है कि छोटे छोटे फ्रेगमेंट हैं, क्योंकि लैगिंग स्ट्रैंड पे फाइव प्राइम थ्री प्राइम तो जा ही नहीं सकती, तो यहाँ जो है ना वो छोटे छोटे फ्रेगमेंट जो है ना आरएनए प्राइमेज जो है ना वो आके आरएनए प्राइमर्स ऐड करता चला जाता है, वो आरएनए प्राइमर्स को जो है ना फिर डीएनए हेलिकेसेस जो हैं और एफएनए वो प्राइमर्स को रिमूव कर देते हैं, जो सीक्वेंस डीएनए सीक्वेंस है उनको रहने देते हैं, जो आरएनए प्राइमर है ना उसको रिमूव किया जाता है। जब आरएनए प्राइमर रिमूव किया जाता है तो दो, दो डीएनए के आइडेंटिकल सीक्वेंसेस उनके दरमियान में गैप होता है। फिर लाइगेस जो है उस गैप को फिल करता है और जो रिमेनिंग सीक्वेंसेस हैं उनको फिर डीएनए पॉलीमरेज आके उसको जो है ना आरएनए के जो सीक्वेंस अटैच हुए हैं उसको वो रिमूव कर देता है। ये उसी तरह का जो है उसकी डिटेल डिस्क्रिप्शन है। हेलिकेसेस अनवाइंड करते हैं, फिर सिंगल स्ट्रैंड बाइंडिंग प्रोटीन्स उसको जो है ना स्टेबलाइज कर रही हैं, लीडिंग और लैगिंग स्ट्रैंड इकट्ठे सिंथेसाइज होना शुरू होते हैं। जो स्ट्रैंड कंटिन्यूसली चाह रहा है five prime to three prime leading strand वो ज़रा जल्दी हो जाता है, लेकिन जो है जो लैगिंग स्ट्रैंड है उसमें जो ओकाजाकी फ्रेगमेंट्स हैं, ठीक है, उसको जो है ना उनको ज्वाइन करने में लाइगेजेस और फिर जो है उसको पॉलीमरेजेस जो है ना जो आरएनए प्राइमर सीक्वेंसेस है उनको रिप्लेस करने में हेल्प करता है और फिर आपका आइडेंटिकल क्रोमोसोम रेप्लिकेट हो जाता है। अच्छा, अब टोपोआइसोमरेजेस की जो बात कर लें, अब जिस तरह मैंने आपको ये तस्वीर में दिखाया था कि जब आप वाइंडिंग करते हैं तो वो सुपर कॉइलिंग हुई होती, तो टोपोआइसोमरेज वन जो है और टोपोआइसोमरेज टू जो है, ये दोनों हैं, ये क्या कहते हैं नेगेटिव सुपर कॉइलिंग करते हैं। नेगेटिव सुपर कॉइलिंग का मतलब होता है कि आप खोल रहे हैं डीएनए को, आप ओपन कर रहे हैं। अच्छा, डीएनए को आपने ओपन करना है तो आपके पास ओपन करने के लिए टोपोआइसोमरेजेस हैं, ठीक है। इसी तरह जो आपके पास एक दो और एंजाइम्स हैं जो कभी हम आगे बात करेंगे, वो इसको फिर सुपर कॉइल करते हैं, क्योंकि जब आपने खोल लिया और इसको रेप्लिकेट कर लिया तो उसके बाद फिर आपको ये चाहिए कि आप उसको फिर सुपर कॉइल करें ताकि वो फिर कंडेंस्ड फॉर्म में आ जाए। अनकंडेंस्ड की है, ठीक है, और उसके बाद उसको फिर आपने कंडेंस करके ताकि इंफॉर्मेशन फिर उसी तरह आप रखें। तो टोपोआइसोमरेजेस जो वन है ये ना सिंगल स्ट्रैंड ब्रेक क्रिएट करते हैं ताकि उस पे एक सिंगल स्ट्रैंड पे, डबल स्ट्रैंड पे नहीं, एक सिंगल स्ट्रैंड को जो है ना ब्रेक क्रिएट करते हैं जो टेम्परेरी होती है, और सिर्फ जो है ना अनट्विस्ट करने के लिए डीएनए को। जब डीएनए अनट्विस्ट हो जाता है, ठीक है, और जब रेप्लिकेट रेप्लिकेशन शुरू होती है तो ये वाला जो अनट्विस्टिंग है वो जो सीक्वेंस है उसको दोबारा जो है ना बैकबोन को जो है ना जो फॉस्फोडाइस्टर बैकबोन है उसको दोबारा जोड़ दिया जाता है, ठीक है। और ये क्या करता है, ये अनवाइंड करता है, ठीक है, नेगेटिव सुपर कॉइलिंग, ये आपने याद करना है। और दूसरा ये प्रोसेस बड़ा सिंपल सा है, इसके लिए आपको कोई बहुत ज्यादा एनर्जी नहीं चाहिए होती। दिस टोपोआइसोमरेज वन जो है ना that didn't need ATP hydrolysis जो इस प्रोसेस के लिए सिंगल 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 स्ट्रैंड का है। अच्छा, जब आप डबल स्ट्रैंड में करना चाहते हैं तो एक शुरू में तो आपका ये होता है कि सिंगल स्ट्रैंड की वजह से एक होती, अच्छा फिर डबल या ट्रिपल जो सुपर कॉइलिंग हुई होती है उसको ओपन करने के लिए ना आपको दोनों स्ट्रैंड्स को जो है ना आपको तोड़ना पड़ता है। दोनों स्ट्रैंड्स को तोड़ने के लिए आपके पास टोपोआइसोमरेज टू है, ये भी जो है ना नेगेटिवली जो है ना सुपर कॉइलिंग करता है, मतलब अनवाइंड करता है। और क्योंकि डबल स्ट्रैंड तोड़े जा रहे हैं, दोनों साइड पे जो फॉस्फोडिएस्टर लिंकेजेस है उनको तोड़ा जाता है टेम्परेरी तौर पे कि एक दफा जो है ना अनवाइंडिंग हो जाए। और जब अनवाइंडिंग होती है और हेलिकेज अपना काम शुरू करता है तो उसके साथ ये जो है ना ये जो फॉस्फोडाइस्टर बॉन्ड है ये फिर दोबारा जुड़ जाते हैं, ठीक है, उसमें कोई मसला नहीं होता। लेकिन इस प्रोसेस के लिए जब आप डबल स्ट्रैंड की बात करते हैं तो इसके लिए आपको एटीपी की हाइड्रोलिसिस जो है वो आपको चाहिए। अच्छा, दूसरा यहाँ जो है वो एक ज़रूरी बात है जो बताने वाली है कि कीमोथेरेपी ड्रग्स हैं कुछ, ठीक है, जिनमें आयरोनोटिकैन है और टोपोटिकैन है, ये टोपोआइसोमरेज वन को इनहिबिट करती हैं, इनहिबिट करती हैं। अब इनहिबिशन क्यों चाहिए? अगर क्योंकि जब आपकी डीएनए रेप्लिकेशन स्टार्ट हो रही है ये तो उसको अनवाइंड कर रहे हैं, डीएनए को ओपन कर रहे हैं ताकि रेप्लिकेशन अच्छी हो। अगर आप इनको इनहिबिट कर देंगे, इनको काम ही नहीं करने देंगे, ऐसी मेडिसिन होंगी जो कि इनको इनहिबिट करके इनको रेप्लिकेशन में के स्टार्ट में काम नहीं करने देंगी, तो डीएनए रेप्लिकेट नहीं होगा। डीएनए रेप्लिकेट नहीं होगा तो सेल डेथ की साइड पे जाएगा, क्योंकि इसके अलावा एंटी टोपोआइसोमरेजेस जो ड्रग्स हैं, इसके अलावा आप एक ऐसी दवाई भी देते हैं जो डायरेक्ट डीएनए डैमेज करती है। डीएनए जब डैमेज होता है, वो आगे बात करेंगे, तो डैमेज जो है ना वो रिपेयर होता है, ठीक है, क्योंकि रिपेयर होना बहुत ज़रूरी है। तो जब आप इसको अनवाइंडिंग ही नहीं होने देंगे तो डीएनए रिपेयर भी नहीं होगा। तो इसी तरह टोपोआइसोमरेजेस टू के लिए जो है आपके पास एटोपिसाइड है, टेनोपिसाइड है और H U three thirty one जो कि इन्वेस्टिगेशनल ड्रग है, ये जो है ना ये टोपोआइसोमरेज टू को इनहिबिट कर देती हैं। जब कैंसर सेल्स में तो डीएनए रेप्लिकेट नहीं होता, जब डीएनए रेप्लिकेट नहीं होता तो डीएनए डैमेजिंग एजेंट जो है ना वो बहुत अच्छी तरह काम करते हैं। तो आपको ट्यूमर का रिस्पॉन्स बड़ा अच्छा आता है कि ट्यूमर जो है ना ड्रग्स को रिस्पॉन्स कर रहा होता है और साइज में कम हो रहा होता है, जिसे कहते हैं ट्यूमर रिग्रेशन। ठीक है। इसके अलावा टोपोआइसोमरेज के दो वेरिएंट्स हैं, डीएनए गायरेजेस हैं, ये आमतौर पे डीएनए गायरेजेस जो है ना बैक्टीरिया में होते हैं, ठीक है, और जो है ना अमाइनो क्यूमरिन्स और क्यूनोलोन्स को ये रिस्पॉन्ड करते हैं, ठीक है, क्योंकि डीएनए गायरेज को इनहिबिट करती हैं ये दोनों मेडिसिन, और जो बैक्टीरिया को जो है ना किलिंग में बहुत हेल्प करती है। इनका काम भी वही है डीएनए गायरेजेस का जो कि टोपोआइसोमरेजेस का काम है, लेकिन ये बैक्टीरिया में एक्ट कर रहे हैं। तो ये जो क्यूनोलोन्स हैं या अमाइनो क्यूमरोन्स जो है, नई दवाइयाँ नोवोबायोसिन, ये क्या करती हैं, ये बैक्टीरियल जो है ना रेप्लिकेशन उसको रोकती हैं। जब बैक्टीरिया रेप्लिकेट होने लगेगा, होने से बचेगा, जब आप उसको रेप्लिकेट नहीं होने देंगे तो आपकी जो बैक्टीरियोसाइडल ड्रग्स है वो बहुत अच्छा एक्ट करती हैं। इसके अलावा आपके पास रिवर्स गायरेजेस हैं, जो कि टोपो टाइप वन टोपोआइसोमरेजेस का ही एक जो है ना एक एक वेरिएंट है, हाइपरथर्मिक में होते हैं और ये पॉजिटिव सुपर कॉइल करते हैं। ये वो एंजाइम थे जो मैंने पहले भी बात की थी, अगर टोपोआइसोमरेजेस अनवाइंड कर रहे हैं और खोल रहे हैं ताकि रेप्लिकेशन हो, तो रेप्लिकेशन के बाद डी रिवर्स गायरेजेस का बहुत इंपॉर्टेंट एक्शन है कि इसको सुपर जो है ना सुपर डुपर कॉइलिंग के लिए दोबारा जो है ना वो डीएनए को तैयार करते हैं। तो रिवर्स गायरेजेस जो है ना आपने याद रखना है कि हमेशा जब नाम लिया जाएगा तो ये हमेशा सुपर कॉइल दोबारा कर रहे हैं, टोपोआइसोमरेजेस अनवाइंड कर रहे हैं, अनकॉइल कर रहे हैं, ठीक है, नेगेटिव कॉइलिंग, और ये पॉजिटिव जो कॉइलिंग कर रहे हैं। अच्छा, अब ये टेबल अगर आप देखते हैं तो इसमें अगर आप डीएनए टोपोआइसोमरेजेस को देखते हैं वन, टू और थ्री और रिवर्स गायरेज, अच्छा इनके डिफरेंट एक्शंस हैं। वन टाइप वन, टाइप टू और डीएनए गायरेज जो है ये नेगेटिव सुपर कॉइलिंग कर रहे हैं, रिलैक्स कर रहे हैं। रिवर्स गायरेज जो है ये पॉजिटिव सुपर कॉइलिंग कर रहे हैं। अच्छा, नीचे जो है ना ये भी बड़ा इंपॉर्टेंट है ये देखने के लिए कि पॉलीमरेजेस किस किस्म के हैं। पॉलीमरेज जो डीएनए पॉलीमरेज अल्फा है ये लैगिंग स्ट्रैंड को जिस तरह बात की थी, पॉलीमरेज जो है बीटा जो है ये बेस एक्सीजन रिपेयर में काम आता है, पॉलीमरेज जो है गैमा जो है ये माइटोकॉन्ड्रियल डीएनए की सिंथेसिस में, डेल्टा जो है लीडिंग स्ट्रैंड के लिए, पॉलीमरेज जो एप्सिलॉन है ये डीएनए को रिपेयर करता है by nucleotide and base excision repair. तो ये काइंडली जो है ना ये जरा पार्ट जो है ना ये जो टोपोआइसोमरेज से रिलेटेड है और डीएनए पॉलीमरेज से रिलेटेड है ये जरा याद रखने वाला है। और खासतौर पर हाई फिडेलिटी जो डीएनए है ना उनको याद रखें, क्योंकि आगे जितने जो डीएनए हैं जो लो फिडेलिटी डीएनए हैं, डिफरेंट म्यू है जो है ना लैम्डा है और सारा, ये हाइपर म्यूटेशन करते हैं बी और टी लिम्फोसाइट्स में। But you have to remember what DNA topoisomerases do, ठीक है, क्योंकि ये आपके एमसीक्यूज में जो है ना ये सवाल आ सकता है। और हाई फिडेलिटी डीएनए में कि अल्फा बीटा गैमा डेल्टा और एप्सिलॉन जो है ना वो क्या कर रहे हैं। बाकी rest of the things you already know. Telomerase का हम आगे पढ़ते हैं, डीएनए प्राइमेज क्या कर रहा है और डीएनए लाइगेज कर रहा है आ, क्या कर रहा है। इसके अलावा सिंगल स्ट्रैंड बाइंडिंग प्रोटीन्स उनका क्या है। आपका काम ये है कि आपने प्री रेप्लिकेशन कम्प्लेक्स के मुतल्लिक जो है ना इंफॉर्मेशन जो है ना वो पढ़नी है। Maybe I will ask this information in your MCQs जो होगा, तो आपने ये इंफॉर्मेशन uh, जो है ना मुझे सेंड करनी है। In every one of you should send me what pre-replication complex is composed of and how it is formed, what are the signals uh, और uh, जिससे जो है ना प्री रेप्लिकेशन कम्प्लेक्स जो है ना वो बनता है। तो लेक्चर सुनने के एक जो है ना वो एडवांटेज ये भी है कि आपने ये मुझे एज एन असाइनमेंट जो है ना, small assignment, it's not the bigger one, it's the smallest one जो कि आपने मुझे भेजनी।
अच्छा, अब हम बात कर लेते हैं थोड़ी सी जो है ना टीलोमेयर के मुतालिक। अच्छा, टीलोमेयर है क्या चीज़? बड़ा इंटरेस्टिंग चीज़ है, बड़ी मज़ेदार चीज़ है। अच्छा, ये तकरीबन ऑलमोस्ट ना three to twenty kilo base pairs का जो है ना एक सीक्वेंस है और रिपीटेड सीक्वेंस है। जैसे डीएनए के जो एंड होते हैं ना उस पे T T A G G G, T T A G G G, T T A G G A, ये दस पंद्रह बीस ये डिफरेंट सीक्वेंसेस हो सकते हैं, या दस सीक्वेंस या पांच सीक्वेंस भी हो सकते हैं। तो ये रिपीटेड सीक्वेंसेस ना एंड में डीएनए के इस तरह चलते हैं। अच्छा, चूंकि आपको पता है कि डीएनए पॉलीमरेजेस में जहाँ एक क्वालिटी है कि वो अच्छा डीएनए का जो है ना स्ट्रैंड को बनाते हैं आइडेंटिकली, वो एक उसमें ये कि नुकसान ये होता है या उनकी आप वीकनेस कह लें कि वो जो है ना three prime to five prime जो है ना ट्रांसलेट नहीं कर सकते। होता ये है कि जो आपके एंड रह जाते हैं, जो आपके लैगिंग स्ट्रैंड पे जो एंड रह जाता है that is almost जो है ना फाइव प्राइम होता है वो एंड, और वो थ्री प्राइम से तो आगे कर नहीं सकते और उसमें ओकाजाकी फ्रेगमेंट्स भी नहीं बनते। तो वो जो है ना विद एवरी रेप्लिकेशन जो लैगिंग स्ट्रैंड बनता है ना, लीडिंग स्ट्रैंड तो ठीक जा रहा था, वो five prime to three prime translate हो रहा है, लेकिन जो लैगिंग स्ट्रैंड है ना, ठीक है, उसके जो एंड होते हैं ना, और ख़ास तौर पे ये जो सीक्वेंसेस होते हैं T T A G G G, इनको रेप्लिकेट करना ज़रा मुश्किल होता है। तो ये सीक्वेंसेस जो है ना ये रह जाते हैं, इनका जो है ना छोटा सा जो एंड होता है इसके अगेंस्ट जो है ना वो लैगिंग स्ट्रैंड बनता नहीं है, रेप्लिकेट नहीं होता। और जब नहीं बनता तो इसका नुकसान क्या होता है? इसका नुकसान ये होता है कि एक क्रोमोसोम जो है किसी एक सेल के अंदर क्रोमोसोम जो है ना विद एवरी सेल डिवीजन वो छोटे होते चले जाते हैं। जिस तरह आपको पता है कि जब माइटोसिस में एक सेल ने दो आइडेंटिकल डॉटर सेल्स में होना है तो एक जो डॉटर सेल्स है उसके जो क्रोमोसोम्स जो है ना वो शॉर्ट होने लग जाएंगे। तो लिहाजा अल्टीमेटली होता ये है कि शॉर्ट होके कुछ डिवीजन्स के बाद, कुछ डिवीजन्स के बाद सेल जो है वो या तो सेनेसेंस में चले जाते हैं या सेल या ख़त्म हो जाते हैं। तो ये सेल्स का एक बहुत अल्लाह ताला ने एक जो है ना ये प्रोसेस रखा है जिसमें आपके जो है ना सेल्स मरते हैं और बनते हैं। अगर ये प्रोसेस ना हो तो आपके जो है ना सेल्स की जो है ना वो अनलिमिटेड प्रोलिफरेशन होती रहे और आपके पास ना जो है ना सेल्स क्लॉग कर दें आपके ब्लड वेसल्स को, आपकी स्किन थिक हो जाए क्योंकि उसमें सेल डेड नहीं हो रहे। तो सेल जो है ना, जो आपके सोमैटिक सेल्स हैं ना, ठीक है, it's not gametes, आपके जो है ना जर्म सेल्स नहीं, नॉट मैं यहाँ स्पर्म्स की या ओसाइट्स की बात नहीं कर रहा, लेकिन जो आपके बाकी जिस्म के सेल्स हैं उनकी एक फिनिटिव जो है ना लाइफ होती है और उस लाइफ के बाद वो ख़त्म हो जाती है। जिस तरह रेड ब्लड सेल्स है वन ट्वेंटी डेज के बाद अपोप्टोसिस हो जाती है और वो तकरीबन प्रोसेस जो है ना वो यही चल रहा होता है। तो इसके अलावा आपका जो है जो गैमेट्स वगैरह हैं उसके अंदर जो है ना अल्लाह ताला ने एक स्पेशल क्वालिटी रखी, तो उसको अल्लाह ताला ने उनको टेलोमरेज एक एंजाइम दिया। ये एंजाइम जो है ना वो हम आगे देखेंगे कि एंजाइम क्या करता है, किस तरह सीक्वेंसेस को रिप्लेस करता है। उसके लिए जो है ना मैं आपको एक वीडियो आपको दिखाता हूँ, उस वीडियो से आपको जो है ना टीलोमरेज का और टीलोमेरेज का जो है ना वो ज़्यादा सीक्वेंस जो है ना वो पता चल जाएगा। अच्छा, ये जब आप सीक्वेंस देख रहे हैं, इस सीक्वेंस के अंदर जो आपको आप जिस तरह मैंने बात की थी कि टीलोमेर रिपीट सीक्वेंसेस है ना वो T T A G G G, T T A G G, T T A G G ज़्यादा आता है, ठीक है। इसमें ये होता है कि जब ये रेप्लिकेशन शुरू होती है कि एक ओवर हैंग्स है, ठीक है, five prime to three prime to direction ठीक चल रही है, ठीक है, जो ओवर हैंग्स पे चलेगी, ठीक है, लेकिन छोटे से जो ओवर हैंग्स रह जाते हैं, जो सीक्वेंसेस रेप्लिकेट नहीं होते, जो three prime to five prime नहीं हो सकते रेप्लिकेट, वो जो है ना वो एक जो है ना वो एक हैंगिंग सीक्वेंस रह जाते हैं। जब डीएनए रेप्लिकेट करता है, ठीक है, तो ये सीक्वेंस जो है ना वो रेप्लिकेट नहीं होता, तो होता ये है कि आपका जो क्रोमोसोम है वो छोटे से छोटा होता चला जाता है। उसके लिए अल्लाह ताला ने एक एंजाइम रखा टीलोमरेज। अच्छा, टीलोमरेज एंजाइम की एक खासियत होती है कि ये उस T T A G G G sequence के अगेंस्ट ना उसका एक कम्प्लीमेंट्री स्ट्रैंड जो होता है ना वो आरएनए वो इसके साथ होता है। ये क्या करते हैं कि ये सीक्वेंस जो है ना, जिस तरह लास्ट अगर सीक्वेंस टी टी जी जी है ना उसको जो है ना रिकग्नाइज करता है, रिप्लेस करता है और उसको रेप्लिकेट करता है। इसका जो सीक्वेंस होता है वहां से जो पॉलीमरेज एंजाइम है वो पॉलीमरेज आके क्या करता है कि आपके जो नेक्स्ट सीक्वेंसेस होते हैं जो आप इसमें देख रहे हैं, ठीक है, उन सीक्वेंसेस के साथ जो है वो स्ट्रैंड के साथ वो एक्सटेंड करता रहता है, एक्सटेंड करता रहता है, तब तक एक्सटेंड करता है, वो दस दफ़ा करता है, बीस दफ़ा करता है, सौ दफ़ा करता है, एक्सटेंड करता रहता है। वो इतना एक्सटेंड करता है कि आपके जो है ना लैगिंग स्ट्रैंड के अंदर जो है ना फिर जो डीएनए पॉलीमरेज है ना वो आपके आके नीचे वाला जो है ना स्ट्रैंड बना देता है, ठीक है। सबसे पहले उसके अगेंस्ट जो है ना ये स्ट्रैंड बनता है, जी के अगेंस्ट सी है और एक टी के अगेंस्ट ए है। ये स्ट्रैंड जो है ना ये बनता है और ये स्ट्रैंड बन के जो ओवर हैंग्स होते हैं या वो सीक्वेंस जो रेप्लिकेट नॉर्मल नहीं हो रहे, तो टीलोमरेज का जो अंदर सीक्वेंस होता है वो ये करता है कि डी पहले खुद अटैच करके सीक्वेंस खुद देता है ऊपर वाले स्ट्रैंड को, और उसके अगेंस्ट जो रेप्लिकेशन होती है डीएनए लैगिंग स्ट्रैंड की, उसमें जो है ना आपका जो डीएनए जो है ना वो शॉर्ट होने से जो है ना वो बच जाता है। यही जो है चीज़ें उसमें यही रखा है कि क्रोमोसोमल शॉर्टनिंग होती है, इसको शॉर्टनिंग को बचाने के लिए टीलोमरेज एंजाइम है। टीलोमरेज जो है उसके अंदर A U C C C sequence होता है which is complementary to T T A G G sequence, वो उसके साथ अटैच होता है और उसको फिर इतना एक्सटेंड करता है कि आपका डीएनए पॉलीमरेज जो है ना वो अलहदा से उनको रेप्लिकेट कर देता है। ऑब्वियसली फिर थोड़े से उसमें गैप्स जो होते हैं उनको ज्वाइन करने के लिए डीएनए लाइगेज है।
टीलोमरेज जो है, जिससे मैंने पहले बात की थी, सिर्फ आपकी जर्म लाइन्स में मौजूद है या स्टेम सेल के अंदर, ये सॉरी मैं भूल गया था, एक स्टेम सेल जो है ना वो बहुत अच्छा है। सोमैटिक सेल जो नॉर्मल सेल्स है उसमें होते हैं, क्योंकि स्टेम सेल जो है उसकी जब डिवीजन होती है तो स्टेम सेल का एक करेक्टरिस्टिक्स ये होती है कि उसने अपनी तरह का बनाना है और सेव करना है और एक डिफ्रेंशिएटेड सेल बनाता है। अगर वो मल्टीप्लाई कंटिन्यूसली होता रहेगा और उसकी शॉर्टनिंग होती रहेगी तो स्टेम सेल जो है ख़त्म हो जाएंगे। लेकिन स्टेम सेल आपकी बॉडी में होना बहुत सख्त ज़रूरी है कि जब भी कोई इंसल्ट होती है, जब भी कोई इंजरी होती है, जो स्टेम सेल्स हैं ना वो आपको बचाते हैं। तो thank you very much. Next lecture में हम डीएनए डैमेज और रिपेयर के मतलब जो है ना वो उसको इंशाअल्लाह ताला पढ़ेंगे।